नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि जहां लगातार कल दिन भर Satyapal Malik की गिरफ्तारी की झूठी अफवाह सोशल मीडिया पर आप और तमाम विपक्षी दलों के द्वारा फैलाई जा रही थी, तो इस बीच एक बार फिर से आम आदमी पार्टी के नेता Sanjay Singh ने पूर्व राज्यपाल Satyapal Malik को लेकर के एक और नया झूठा बयान देना और झूठी बातें करना शुरू कर दिया है। दरअसल अब Sanjay Singh जो है वो Satyapal Malik को मरवाने और उन्हें जेल भिजवाने की बात को लेकर के यहाँ पर सामने आते हैं। वो कहते हैं अपने Twitter पे ट्वीट करके कि तो क्या सच बोलने के जुर्म में Modi सरकार सत्यपाल जी को मरवा भी सकती है। सुनिए Satyapal Malik जी को। आपको बता दें इसी के साथ ही Satyapal Malik का एक छोटा सा वीडियो क्लिप है जिसमें उनकी बातों को कोट करते हुए यहां पर Sanjay Singh लिखते हैं कि Modi सरकार मुझे गिरफ्तार भी कर सकती है, मरवा भी सकती है। लेकिन यहां पर जब आप जो खुद Sanjay Singh के द्वारा वीडियो शेयर किया गया है, यहां पर आप Satyapal Malik को सुनेंगे तो वो ये नहीं कहते हैं कि Modi सरकार मुझे गिरफ्तार कर सकती है या मरवा भी सकती है, बल्कि Satyapal Malik ये बोलते हैं कि ये सरकार मुझे गिरफ्तार कर सकती है, मरवा भी सकती है और मैं इससे डरता नहीं हूं, मैं लड़ाई करने के लिए तैयार हूं। यहां पर कहीं से भी Satyapal Malik के द्वारा यह नहीं कहा जा रहा कि केंद्र सरकार या फिर Modi सरकार, उन्होंने कहीं भी ये बात मेंशन नहीं की है। लेकिन आम आदमी पार्टी के नेता Sanjay Singh इस बयान को लेकर के सीधे Modi सरकार पर हमलावर नजर आ रहे हैं और यहां पर सीधे कोट करते हुए लिखते हैं कि Modi सरकार मुझे मरवा सकती है, Modi सरकार मुझे गिरफ्तार करवा सकती है, ऐसा कहना Satyapal Malik जी का है। तो यहां पर सीधे तौर पर इन्हीं के वीडियो को अगर आप ध्यान से सुने तो यहीं पर क्लियर हो जाता है। बता दें कि कल Sanjay Singh भी बढ़ चढ़ करके सामने आए थे और ये झूठी खबर फैला रहे थे कि कैसे Satyapal Malik जी को गिरफ्तार कर लिया गया है और बाकायदा आरके पुरम की पुलिस उन्हें हिरासत में ले रखी है। और इसी के साथ ही Satyapal Malik के जो तमाम समर्थक मौजूद थे उनको भी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बाद खुद दिल्ली पुलिस को आगे आना पड़ा और उन्हें बताना पड़ा कि ये जो गिरफ्तारी की अफवाह चल रही है वो बिल्कुल गलत है, बेबुनियाद है, हमने Satyapal Malik को हिरासत में नहीं लिया है। आपको बता दें कि कल दिन भर यह खबर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही थी। आम आदमी पार्टी से लेकर के कांग्रेस पार्टी तक के तमाम नेताओं ने इसे शेयर किया था। तो वहीं अब जनता लगातार जो है वो भड़कती हुई नजर आ रही है, क्योंकि एक के बाद एक या तो Satyapal Malik खुद झूठ बोल रहे हैं या तो फिर उन्हें लेकर के तमाम झूठी अफवाहें फैलाई जा रही है। पहले तो वो अमित शाह को लेकर के बातें बोलते थे और ये कहते थे कि मैं गया था प्रधानमंत्री Modi से मिलने के लिए तो वो मुझसे नहीं मिलते हैं। किसान आंदोलन के दौरान की ये बात है और उसी टाइम पर Satyapal Malik ने ये बातें बोली थी और उनका कहना था कि अमित शाह मेरे पास आते हैं और वो मुझसे बोलते हैं कि आजकल Modi जी के पास कुछ ऐसे लोग रहते हैं जिन्होंने Modi जी की अक्ल मार रखी है। लेकिन बाद में जब उनसे ये सवाल पूछा गया, जो हाल ही में इंटरव्यू दिया है Satyapal Malik ने करण थापर के साथ, तो उसमें जब पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि अमित शाह को लेकर के बातें जो मैंने बोली थी वो सरासर झूठ है। जिसके बाद ये गिरफ्तारी की अफवाह चलती है और गिरफ्तारी खुद आकर के मीडिया के सामने Satyapal Malik भी कहते हैं कि मैं हिरासत में खुद गया था, स्वेच्छा से गया था, पुलिस ने मुझे हिरासत में नहीं लिया। जिसके बाद जो जनता है वो काफी ज्यादा भड़की हुई नजर आती है और लोगों का कहना है कि सिर्फ और सिर्फ सरकारी आवास के लिए, जेड प्लस सिक्योरिटी के लिए यह पूरा का पूरा नाटक किया जा रहा है, चाहे फिर वो Satyapal Malik इसमें खुद इन्वॉल्व हो या फिर विपक्षी इस बात का सहारा लेते हुए नजर आ रहे हैं कि कैसे Satyapal Malik का इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि Satyapal Malik जो है वो बीजेपी पार्टी में रहे हैं और कई बार उन्होंने किसानों का समर्थन भी किया है। ऐसे में विपक्षी जो है इस बात का भरपूर फायदा उठाना चाहती है। लेकिन याद 2019 को करें जब jammu kashmir से धारा 370 को हटाया गया था और राज्यपाल रहे थे उस दौरान Satyapal Malik, ऐसे में यही कांग्रेस पार्टी थी और यही तमाम पार्टियां थी जो कि Satyapal Malik का विरोध करते हुए नजर आई थी कि वो कैसे राज्यपाल है जिनके शासनकाल में ऐसे धारा 370 को jammu kashmir से हटाया गया है। लेकिन अब जनता भी कहीं ना कहीं समझ चुकी है। उनका कहना है कि ये तमाम जो चीजें हैं वो सिर्फ इस वजह से हो रही है कि वो राजनीति में अधिक सक्रिय हो जाए। उन्हें उपराष्ट्रपति बनना था लेकिन वो उपराष्ट्रपति नहीं बन पाए और आज जगदीप धनखड़ देश के उपराष्ट्रपति है। शायद इसी बात के मलाल है जिसकी वजह से वो इस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं, क्योंकि कल तो अमित शाह ने भी सीधे तौर पर कह दिया राउंड टेबल शो में सुधीर चौधरी के साथ जब इंटरव्यू के दौरान वो आए थे तब उनका कहना था कि आप जो ये बातें कह रहे हैं तब क्यों आपकी अंतरात्मा नहीं जागी, जब आप सत्ता में बैठे थे, जब आप राज्यपाल थे तब तो आप ये बातें कह सकते थे, लेकिन आपने उस दौरान ये बातें नहीं कही थी। तो यही बातें जनता भी अब कहते हुए आ रही है कि Satyapal Malik जी को बस सत्ता की मलाई खानी है जिसकी वजह से वो ये बातें कह रहे हैं। अगर आज उनको अच्छा पद मिल जाए, अच्छी पोजीशन मिल जाए तो ये तमाम बातें वो कहना बंद कर देंगे। आपको बता दें कि जो कल गिरफ्तारी का मामला चल रहा था Satyapal Malik का, उसे लेकर के दक्षिण पश्चिम पुलिस उपायुक्त मनोज सिंह का ये कहना रहा कि Satyapal Malik अपने समर्थकों के साथ अपनी इच्छा से आरके पुरम थाने आए थे। उन्हें कहा गया है कि वो जा सकते हैं।
लेकिन वो नहीं गए और इसी तरीके से ये जो तमाम अटकलें थी वो लगातार सोशल मीडिया पर लोगों के द्वारा लगाई जा रही थी। आपको बता दें, दरअसल एमसीडी के एक पार्क में एक कार्यक्रम का आयोजन होना था और Satyapal Malik को ये कहा गया था कि पार्क कार्यक्रम या बैठक के लिए नहीं है, इसके लिए उन्होंने अधिकारियों से अनुमति नहीं ली थी। इसके बाद Satyapal Malik और उनके समर्थक वहां से चले गए, लेकिन बाद में मलिक खुद थाने पहुंच जाते हैं। उन्हें किसी ने बुलाया भी नहीं था और जिसके बाद ही सोशल मीडिया पर यह अफवाह फैल गई थी। वहीं दिल्ली पुलिस ने ट्वीट करके यह भी कहा कि गिरफ्तारी जो है बिल्कुल अफवाह है। वो ट्वीट कर लिखते हैं कि पूर्व गवर्नर Satyapal Malik को हिरासत में लिए जाने के संबंध में सोशल मीडिया हैंडल पर गलत जानकारी फैलाई जा रही है। वो खुद अपने समर्थकों के साथ पीएसआर के पुरम पहुंचे हैं। उन्हें कहा गया है कि वो अपनी इच्छा से जाने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र है। आपको बता दें कि कल किसान नेता गुरनाम सिंह चढ़ूनी ने भी वीडियो ट्वीट कर यह कहा था कि साथियों, मुझे और Satyapal Malik को दिल्ली के आर के पुरम में गिरफ्तार कर लिया गया है। चढ़ूनी ने कहा कि आज खापों के प्रधान और जनप्रतिनिधियों का एक कार्यक्रम था, लेकिन पुलिस ने प्रोग्राम जबरदस्ती बंद करा दिया। प्रदर्शन करने की बात पर उन्होंने अपने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि फिलहाल आप लोगों को कुछ नहीं करना है। बता दें कि Twitter पर बड़ी ही तेजी के साथ ये बातें फैलने लगी। कहीं ना कहीं इसमें गुरनाम सिंह चढ़ूनी का वो वीडियो भी ज्यादा कारगर साबित हुआ इस अफवाह को फैलाने के लिए, क्योंकि उन्होंने साफ तौर पर यह तो कह दिया कि पुलिस ने इस आयोजन को ठप करवा दिया, बंद करवा दिया, लेकिन रीजन नहीं बताया कि आखिर पुलिस ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि ये तमाम लोग जो वहां पर इकट्ठे हुए थे उन्होंने पुलिस से परमिशन नहीं ली थी और बिना परमिशन के ये चीजें कर रहे थे, जिसकी वजह से दिल्ली पुलिस वहां पर पहुंचती है और इन चीजों को बंद कराने के लिए कहती है। जिसके बाद खुद पूर्व गवर्नर सामने आते हैं और कहते हैं कि मैं भी आपके साथ चलूंगा, मुझे भी आप हिरासत में ले लीजिए। जिसके बाद तमाम समर्थक भी उनके साथ चले जाते हैं और सोशल मीडिया पर यह खबर फैलती है कि उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। फिलहाल जिस तरीके से ये जो अफवाह फैल रही थी और उसके बाद एक के बाद एक Satyapal Malik जी के द्वारा जो तमाम बातें बोली जा रही है उसका सच कुछ और आ रहा है, झूठ कुछ और आ रहा है, जिसकी वजह से कंफ्यूजन बहुत ज्यादा हो रहा है और जनता भी भड़कती हुई नजर आ रही है। और जिस तरीके से बार बार Sanjay Singh जो है झूठ फैलाने का एक भी मौका नहीं छोड़ती है, तो जनता भी Sanjay Singh को ट्रोल करती हुई नजर आती है और हर बार Sanjay Singh का जो ट्वीट होता है वो अफवाह का शिकार होता है, जिसकी वजह से जनता भी उन्हें ट्रोल कहते हुए यही कहते हैं कि Sanjay Singh जो है बिना किसी खबर को जांचे पड़ताले इस तरीके से झूठ फैलाती है। कैसे कोई जनता मानेगी कि वो सांसद है और किसी सांसद के द्वारा इस तरीके के ट्वीट किए जाते हैं, इस तरीके की बयानबाजी की जाती है। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।